खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
आयकर विभाग के छापों के बाद हुए खुलासों से मध्य प्रदेश में हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि इसमें मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ के करीबियों के यहाँ छापे पड़े थे। उससे जो कागज आए उनसे बहुत हैरान करने वाले खुलासे हुए हैं और जिस पर सरकार बहुत मुश्किल में फंसी हुई दिख रही है। हमारे साथ हैं मध्य प्रदेश के जनसंपर्क मंत्री pc शर्मा जी। शर्मा जी, जो खुलासे हुए हैं उससे ऐसा लग रहा है कि काफी सारा पैसा कमलनाथ जी के tughlak road से एआईसीसी गया हुआ है।
ये केवल बदनाम करने वाला भारतीय जनता पार्टी का तरीका होता है और ये क्योंकि मध्य प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी के पूर्व मुख्यमंत्री से लेकर सभी मंत्री नेता ये फंसे हुए हैं। व्यापम घोटाला से लेकर सिंहस्थ उज्जैन का घोटाला, रेत माफिया, शराब माफिया, जमीन माफिया, इतने घोटाले हुए हैं और हर विभाग के अंदर घोटाले हुए हैं। उन सब की पड़ताल हो। ई, ई टेंडरिंग घोटाला, 300 टेंडरों में हेराफेरी की गई है और उसमें कहीं ना कहीं इनके जो नेता लोग हैं, इनके जो मंत्री थे, ये सब इन्वॉल्व हैं। जो हाईएस्ट होता था उसको लोएस्ट बना देते थे और ये ई टेंडरिंग के माध्यम से किया है। सब एक्सप्राइज उसकी रिपोर्ट आ गई है। बहुत जल्दी इन सब के खुलासे हों। ये खुलासे हों हो रहे हैं और जो इनने भ्रष्टाचार किया है उसको दबाने के लिए ये फर्जी इस तरह से कर रहे हैं। पहले जब चुनाव चल रहा था तब कुछ लोगों पर जो मुख्यमंत्री जी के आसपास के लोग थे उन पे उन्होंने इनकम टैक्स के छापे लगवाए और कुछ मिला नहीं उसमें आज तक। पर ये एक बदनाम करने की टेंडेंसी है जिसे सरकार को बदनाम किया जाए, हमारे मुख्यमंत्री कमलनाथ जी को बदनाम किया जाए, जो जिनकी अड़तालीस साल का उनका राजनीतिक जीवन है जिसमें आज तक कभी कोई लांछन नहीं लगा।
मगर हम लोग के पास जो कागज आए हैं ABP News के पास, उसमें साफ लग रहा है कि बहुत सारे नेताओं को पैसे बटे हैं, कंप्यूटर बाबा से लेकर रणदीप सुरजेवाला, दिग्विजय सिंह।
ये, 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 ये सब मैनिपुलेटेड है, सब मैनिपुलेटेड है और ये दुनिया जानती है कि इलेक्शंस होते हैं तो सभी पार्टियों के अंदर जो उनके सोर्सेज और रिसोर्सेज होते हैं उनसे चुनाव के लिए खर्च होते हैं, वो खर्च किए जाते हैं, वो कोई नई बात नहीं है। लेकिन उन सब चीज़ों को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के माध्यम से मैनिपुलेट करके जिस तरह से सर्कुलेट करा रहे हैं मीडिया में, ये इनकी एक जो गंदा तरीका होता है, जो नॉन पॉलिटिकल तरीका होता है, वो भारतीय जनता पार्टी कर रही है। और ये केवल डिक्टेटोरियल जो एटीट्यूड है इनका, ये ये नहीं चाह रहे कि कोई संस्था, संवैधानिक संस्था चले, ये कोई नहीं चाह रहे हैं कि कोई दूसरी पार्टी की सरकारें चले। इन्होंने रिजर्व बैंक से लेके जितनी भी इवन सुप्रीम कोर्ट तक को मलिन किया है। वहाँ के अगर सुप्रीम कोर्ट के जज पे अगर कोई लांछन लग रहा है तो मैं तो मानता हूँ कि ये भारतीय जनता पार्टी और संघ का काम है।
तो आपको लग रहा है कि ये आप ये जो सारी मशक्कत हुई है या जो कागज सामने आए, ये कमलनाथ सरकार को अस्थिर करने की साजिश है?
निश्चित तौर पर अस्थिर करने की इनकी साजिश है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। 121 विधायक पूरी तरह से जो तीन दिन पहले मीटिंग थी उसमें साथ थे और सब ने कसम खाई है कि वो सब कमलनाथ जी के साथ हैं और पूरा मंत्रिमंडल कमलनाथ जी के साथ है, इसलिए अस्थिर तो ये कर नहीं पाएंगे, लेकिन केवल बदनाम करके रह जाएंगे। क्योंकि जब हम लोग अब जो कमलनाथ जी ने छिहत्तर दिन में तिरासी वचन पूरे किए थे, अब उनने कैबिनेट मीटिंग में कह दिया कि जितने भी जिस विभाग के वचन हैं उन सबको लेके आइए, उसको क्रियान्वित कीजिए।
ये थे मध्य प्रदेश के जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा, जिनका कहना है कि ये जो कुछ हो रहा है वो आयकर विभाग की कमलनाथ सरकार को बदनाम करने की साजिश है, मगर इससे सरकार की स्थिरता पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इन तमाम चीजों का कमलनाथ और पूरे मंत्रिमंडल और विधायक एकजुट होकर मुकाबला करेंगे। ब्रजेश राजपूत, ABP news, भोपाल।